Nurturing excellence.
Good evening students, we welcome you all in our Abacus Academy. Today we will have a class on divisibility rules. Okay, so what is divisibility? देखो divisibility होता क्या है, अगर हमें चेक करना होता है कि एक नंबर दूसरे कोई भी बड़े नंबर को डिवाइड करता है या नहीं करता, तो इसके कुछ शॉर्टकट्स होते हैं, रूल्स होते हैं, उसे उससे क्या होता है क्वेश्चंस हमारे अर्ली हो जाते हैं और इसी के बेसिस पे क्या होता है कुछ क्वेश्चंस भी आते हैं। जैसे देखो अब हम चेक करते हैं वन की वन किस किस नंबर को डिवाइड करते हैं। आपको एक चीज़ बता दूँ, वन क्या है, यूनिवर्सल डिवाइजर। यूनिवर्सल डिवाइजर मतलब ये सभी नंबर को डिवाइड करेगा, ठीक है, ऐसा कोई नंबर ही नहीं बना जो वन से डिवाइड नहीं होता, ठीक है। पहले अगर हमें डिविजिबिलिटी रूल सीखना है, वन का कितना आसान है, वन तो सभी नंबर को डिवाइड करता है, ऐसा कोई नंबर ही नहीं बना, यूनिवर्सल है, वन तो सबको करेगा, नो प्रॉब्लम, वन में तो किसी को प्रॉब्लम आएगी भी नहीं। आप खुद चेक करके देखना, one divide, two divide by one, four divide by one और कोई भी बड़ा नंबर लेके देख लेना, हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं डिविजिबिलिटी रूल ऑफ टू। देखो पहला क्या डिविजिबिलिटी रूल है, कोई भी नंबर का हमें चेक करना है कि वो टू से डिवाइड होता है या नहीं होता। सिंपल सी बात है, आपको क्या करना है, उसी नंबर की यूनिट प्लेस चेक करना है और लास्ट डिजिट, क्या बोल, लास्ट डिजिट और यूनिट प्लेस सेम ही होता है। लास्ट डिजिट चेक कर लो, वो अगर इवन है, लास्ट डिजिट क्या है, इवन है, इवन है तो वो नंबर क्या होगा, टू से डिवाइड होगा, ठीक है। और इवन में कौन कौन सी होगी, zero, two, four, six and eight. अगर लास्ट डिजिट इवन है, इवन में ये पांच आते हैं, ठीक है। इवन क्या होते हैं, the number which are divisible by two. अगर लास्ट डिजिट क्या इवन है तो वो नंबर क्या होगा, टू से डिविजिबल होगा, एग्जाम्पल पे, ठीक है। अगर हमें चेक करना है कि ये डिविजिबल है क्या, देखो ये क्या ऑड है, ये तो नहीं होगा, ठीक है। ये लास्ट डिजिट क्या इवन, यस ये हो जाएगा, और ये क्या लास्ट डिजिट, ये भी इवन, ये भी हो जाएगा, एंड ये दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है। टू का भी बहुत ईजी था, थ्री पे आ जाते हैं। देखो थ्री का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तुम्हारे लेवल में थ्री का, नाइन का, इलेवन का ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रीज़न इसका ये है कि आपके एग्जाम्स में इनके आने के ज़्यादा क्वेश्चंस रहते हैं। देखो थ्री का डिविजिबिलिटी रूल होता क्या है, if we sum the digits of the number, अगर हम सारे नंबर, नंबर के सारे डिजिट्स का सम करते हैं, नंबर के सारे डिजिट का सम करते हैं, एग्जाम्पल देखो ये रहा, मैं कर लेता हूँ सारे डिजिट का sum, two plus three five, five plus four nine, nine plus five fourteen, fourteen plus seven twenty one. अब हमें चेक कर देखो ट्वेंटी वन थ्री के टेबल में आता है, यस ऑब्वियसली बात है, थ्री से डिवाइड होता है, कितने टाइम, सेवन टाइम्स, तो पूरा नंबर भी क्या होगा, सेवन से, सॉरी थ्री से भी डिवाइड होगा। चेक कर सकते हैं, देखो चेक कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। One plus three four, four plus seven eleven, eleven plus nine twenty, twenty plus four twenty four, twenty four plus three twenty seven, yes ये थ्री से डिवाइड होगा कितना, नाइन टाइम्स। देन ये पूरा नंबर भी क्या है, थ्री से डिवाइड होगा, ठीक है। लेकिन एग्जाम में आपके जो जैसे क्वेश्चन आएंगे मैं आपको बताऊंगा कैसे आएंगे, ठीक है। अभी देखो एग्जाम में ऐसा मत सोचना कि सिर्फ इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे। देखो five plus two seven, seven plus seven fourteen, fourteen plus three seventeen, seventeen तो नहीं आता थ्री के टेबल में। अब देखो three plus six nine, nine plus four nine plus four thirteen, thirteen plus two fifteen. अब ये थ्री के टेबल में आता है कितना, फाइव टाइम्स, तो क्या होगा, ये नंबर भी थ्री से डिवाइड होगा, कौन सा, फर्स्ट एंड थर्ड, ठीक है। अब देखो, अब हम बात करते हैं फोर, फोर की, ठीक है। फोर का डिविजिबिलिटी रूल होता क्या है, देखिए क्या होता, टू, टू में क्या कर रहे थे हम, लास्ट टू डिजिट चेक कर रहे थे। टू में क्या कर रहे थे, last two ला, सॉरी लास्ट डिजिट। टू में क्या होता है, लास्ट डिजिट चेक करते हैं। देन फोर में क्या करेंगे, टू का स्क्वायर है तो last two digit, last two digit check करते हैं। अगर वो फोर से डिविजिबल है देन नंबर भी क्या होगा, फोर से डिविजिबल। एग्जाम्पल यहाँ क्या फोर्टी एट चेक करेंगे, फोर्टी एट टू फोर से डिवाइड होता है क्या, यस ट्वेल्व टाइम्स होगा, ठीक है। तो ये नंबर भी क्या होगा, फोर से डिविजिबल। इधर चेक कर लो, सेवेंटी टू, यस एटीन फोर जो सेवेंटी टू, एटीन फोर जो सेवेंटी टू, तो ये भी होगा, ठीक है। बाकी चेक कर लेते हैं, आ जाओ। एटीन, एटीन नहीं होगा तो नंबर भी नहीं होगा। सेवेंटी टू मैंने अभी बताया था, ये हो जाएगा, ठीक है। एक और चीज़ बताता हूँ, देखो इसके बाद अगर एक और डिविजिबिलिटी रूल मैं यहाँ बताता हूँ, देखो एट का है तो एट क्या टू का क्यूब, तो यहाँ क्या करेंगे, यहाँ तक हम क्या करेंगे, लास्ट टू डिजिट चेक करते हैं। एट में क्या करेंगे, लास्ट थ्री डिजिट, वैसे आगे आएगा दिक्कत नहीं है, लास्ट थ्री डिजिट चेक करेंगे। इससे पहले एक और चीज़ बता देता हूँ, देखो हंड्रेड में आता है, हंड्रेड में क्या होता है, दो जीरो, ठीक है। अब हम लास्ट टू डिजिट लेंगे जीरो जीरो, तो देखो जीरो अगर मैं फोर से डिवाइड करूँगा देन फोर जीरो से क्या होता है जीरो, तो जीरो तक ऐसा नंबर है जो सबसे डिवाइड होता है, ठीक है। लास्ट टू डिजिट अगर हम चेक करते हैं तो ये फोर से डिविजिबल है, ठीक है। और सेम एट के केस में क्या चेक करेंगे, लेकिन एट में क्या होगा, एट में अगर हंड्रेड का लास्ट थ्री डिजिट होता है, चलो आगे एट का आगे बता ही दूंगा, जीरो भी आगे तो हमें टेंशन नहीं लेनी है। Divisibility rule of five, five में क्या होता है बेसिकली, देखो फाइव की टेबल सबने पढ़ी है, एक बार भूल जाइए अभी एग्जाम्पल से, five ten fifteen twenty twenty five thirty thirty five. देखो अब हम कुछ नोटिस करेंगे, इन्हीं में नोटिस कर लेते हैं क्या आ रहा है, या तो देखो फाइव आ रहा है या जीरो आ रहा है, फाइव आ रहा है या जीरो। यूनिट प्लेस पे क्या होना चाहिए, या तो फाइव या जीरो। अगर ऐसा है कोई भी नंबर के यूनिट प्लेस पे क्या है, या तो फाइव या जीरो, देन वो नंबर क्या होगा, फाइव से डिविजिबल होगा। चेक कर लेते हैं, देखो यहाँ क्या फाइव तो ये भी डिविजिबल होगा, यहाँ क्या जीरो ये भी, ये भी डिविजिबल होगा, ये यहाँ क्या फाइव ये भी डिविजिबल होगा, यहाँ यूनिट प्लेस पे क्या है टू, ये नहीं होगा, यहाँ क्या है फाइव ये भी हो जाएगा। बस सिंपली चेक करना है, देखो कितना चेक करने से कितनी जल्दी हो गया, और अगर मैं डिवाइड करके देखता तो मुझे कितना टाइम लगता। तो तभी डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, हमारे काम आसान कर देते हैं, और इसके बेसिस पे क्वेश्चंस भी आते हैं। ओके, अब सिक्स की बात करते हैं। देखो सिक्स पहली बात तो क्या है, सिक्स के फैक्टर कौन कौन से, टू और थ्री। सिक्स के फैक्टर क्या है, टू और थ्री। देखो टू का डिविजिबिलिटी रूल क्या था, नंबर के अगर हम यूनिट प्लेस चेक करते हैं, अगर वो डिविजिबल है टू से, अगर किसी भी नंबर का यूनिट प्लेस टू से डिविजिबल है तो नंबर क्या हुआ, टू से डिविजिबल होगा। थ्री का, थ्री का क्या था, सम ऑफ डिजिट चेक करते हैं, अगर एक नंबर का सम ऑफ डिजिट थ्री से डिविजिबल है तो नंबर भी क्या होगा, थ्री से डिवाइड होगा। सिक्स के केस में क्या होता है, देखो टू और थ्री का एलसीएम क्या आता है, सिक्स आता है, ठीक है। टू और थ्री का अगर हम एलसीएम ले लेंगे, टू थ्री का एलसीएम तो क्या आएगा, सिक्स। तो सिक्स के केस में क्या होता है, वो नंबर दोनों से डिवाइड होना चाहिए, टू से भी डिवाइड होना चाहिए और थ्री से भी डिवाइड होना चाहिए। जैसे चेक करते हैं, देखो यहाँ चेक करेंगे, टू से डिवाइड हो रहा है, टू से डिवाइड हो रहा है, टू से नहीं हो रहा, तो ये सिक्स से भी नहीं होगा, ठीक है। अब इनमें चेक करते हैं थ्री से थ्री से भी कौन सा हो रहा है, टू से तो आपने चेक कर लिया, अब थ्री से भी चेक करना है। अब देखते हैं one plus three four, four plus five nine, nine plus four thirteen, thirteen plus two fifteen, ये थ्री से भी डिवाइड होगा, क्यों, देखो थ्री फाइव जा। अब ये किस किस से डिवाइड हो रहा है, टू और थ्री, तो ये सिक्स से भी होगा, तो यहाँ तो गारंटी मिल गई मुझे। यहाँ चेक कर लेते हैं, यहाँ से सिर्फ टू से ही हो रहा है। अब चेक करो, three plus five eight, eight plus eight sixteen, sixteen plus four twenty, twenty plus four twenty four, twenty four भी थ्री के टेबल में आता है, कितना एट टाइम्स। यहाँ थ्री से भी हो रहा है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, सिक्स से डिवाइड होगा। लेकिन यहाँ देखो seven plus two nine, nine plus four thirteen, thirteen plus five eighteen, यहाँ थ्री से डिवाइड हो रहा था लेकिन टू से डिवाइड नहीं हो रहा था, तो यहाँ से ना तो टू से डिवाइड होगा और ना ही सिक्स से डिवाइड होगा। सिक्स का समझ में आ गया। चलो अब सेवन का क्या थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। देखो सेवन में क्या करना होता है, मान लो एक नंबर है एट सेवेंटी फाइव, हम क्या करेंगे यूनिट प्लेस को डबल कर देंगे, यूनिट प्लेस का डबल कर दिया कितना है, फाइव टू या टेन, डबल करना सबको आता है। अब यूनिट प्लेस को हटा के जो नंबर बच गया हमारे पास, नंबर क्या है एटी सेवन, एटी सेवन बच गया, एटी सेवन में से माइनस कर दो टेन, जो हमारा रिमाइंडर आएगा उसको हम क्या करेंगे सेवन से डिवाइड करेंगे, उसको क्या करेंगे सेवन से डिवाइड करेंगे। देखो सेवन इलेवन टाइम्स सेवेंटी सेवन, अगर रिमाइंडर डिवाइड हो जाता है सेवन से तो नंबर भी क्या होगा सेवन से डिवाइड होगा। एक बार वापस सुन लो, देखो क्या करेंगे हम, we will multiply the unit place number by two, unit place digit by two, two से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया टेन, फाइव टू या टेन, इसको अलग रख लो। बाकी जो नंबर बच गया, बाकी नंबर क्या है हमारे पास eighty seven, eighty seven minus ten seventy seven, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे सेवन से डिवाइड करेंगे, जो रिमाइंडर आया है, जो माइनस करने के बाद जो हमारा रिमाइंडर आया है, अगर वो सेवन से डिवाइड होता है तो एज अ पूरा, एज अ होल पूरा नंबर क्या होगा वो भी सेवन से डिवाइड होगा, ठीक है। ठीक, अब चेक कर लेते हैं। देखो एक और चीज बताऊंगा, मान लो अगर नंबर बड़ा है, मान लो रिमाइंडर हमारा अभी तो सेवेंटी सेवन आया माइनस करने के बाद, ठीक है, मान लो माइनस करने के बाद हमारा रिमाइंडर भी बड़ा आता है, तो हम सेम प्रोसीजर क्या कर सकते हैं, रिमाइंडर को रिमाइंडर के साथ भी कर सकते हैं। जैसे सेवन सेवन फोर, मान लो एक बार माइनस करने के बाद क्या आया seven seven four five seven two, ये आया। अभी भी बड़ा लग रहा है मुझे तो, इतने को डिवाइड मतलब इतने को सेवन से डिवाइड करने से तो पूरे को डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे भी पता क्या करें, वापस यूनिट प्लेस को डबल कर दो फोर, बाकी नंबर क्या बच गया हमारे पास ये वाला double seven four five seven, minus कर दो, कितना आया थ्री फाइव फोर सेवन सेवन। अभी भी नंबर अगर किसी को बड़ा लग रहा है तो वापस क्या कर दो डबल सिक्स, नंबर क्या बच गया डबल सेवन फोर फाइव देन क्या आ गया डबल सेवन थ्री नाइन। अभी भी किसी को बड़ा लग रहा है, ठीक है, वापस इसको डबल कर दो, करते जाओ जो जब तक आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये नंबर अभी तक मेरे लिए बड़ा है, डिवाइड करने के लिए बड़ा है, तो सेम ये कर सकते हो, यूनिट प्लेस का डबल करो और जो भी बाकी नंबर बचाओ उसको माइनस, मतलब उसको जो हमने यूनिट प्लेस का डबल किया था उससे माइनस कर दो, फिर जो हमारा रिमाइंडर बचे उसको सेवन से डिवाइड कर लो, ठीक है। अब देखो क्या करना है, एट वन नाइन है, नाइन का डबल किया मैंने क्या एटीन, बाकी नंबर क्या बचा था मेरे पास eighty one, eighty one minus eighteen कितना होता है देखो, sixty one plus two sixty three, seven के टेबल में आता है ये सेवन नाइन जो सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो ये एट वन नाइन भी क्या हुआ, एट वन नाइन भी क्या होगा सेवन से डिविजिबल। सेकंड वाला देख लेते हैं, फोर थ्री वन, वन का डबल किया forty three minus two, one का डबल क्या होता है टू, फोर्टी वन, ये सेवन के टेबल में नहीं आता तो ये भी नहीं आएगा। अब देखो यहाँ क्या है जीरो, ठीक है जीरो है, one four seven minus two minus zero, sorry zero का डबल जीरो, तो बच्चा क्या मेरे पास वन फोर सेवन। अब देखो किसी को लग रहा है ये बड़ा, ठीक है, अब क्या यूनिट प्लेस पे क्या सेवन, सेवन का डबल क्या होता है फोर्टीन, बाकी नंबर क्या बच गया फोर्टीन माइनस फोर्टीन। देखो आंसर क्या है जीरो। अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या बताया था, जीरो एक ऐसा नंबर है जो सबसे डिविजिबल होता है, तो ये, ये भी सेवन से भी डिविजिबल होगा, तो ये पूरा नंबर भी ये होगा सेवन से डिविजिबल होगा, ठीक है। ओके ये वही है। अगर एक लार्जर नंबर आता है तो हम क्या करेंगे, सेम प्रोसीजर को दो तीन बार कर सकते हैं। लार्जर नंबर आ गया तो प्रोसीजर को दो तीन बार कर सकते हैं। जैसे मैंने, मैंने अभी क्या किया वन फोर सेवन जीरो को दो, दो बार किया, ठीक है। आप वैसे कंटिन्यू कर सकते हो जब आपको लगे कन्वीनियंट डिवाइड करना है सेवन से, हाँ अब मैं डिवाइड कर सकता हूँ कॉन्फिडेंटली, तो आप कर सकते हो, ठीक है। ओके ओके इनका चेक करना है। अब देखिए मैं आपको दो तीन बता देता हूँ। देखो पहले सबसे बड़ा नंबर यहाँ पे कौन सा लग रहा है, ये, ठीक है। क्या किया मैंने three six eight four three nine, क्या किया पहले यूनिट प्लेस का क्या डबल कर दिया, तो three six eight four three minus eighteen, ठीक है। अब एटीन में माइनस करता हूँ तो क्या हो जाएगा थ्री सिक्स एट टू फाइव, ये बचा मेरे पास, ठीक है। अब वापस मेरे को तो थोड़ा बड़ा लग रहा है, पहला स्टेप किया ये आ गया, अब मुझे वापस बड़ा लग रहा है तो मैंने क्या करूँगा फाइव को टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर दूँ, यूनिट को वही प्रोसीजर सेम रखूंगा, फाइव टू जा टेन, बाकी क्या बच गया मेरे पास three six eight two minus ten किया तो थ्री सिक्स सेवन टू, ओके मुझे अभी भी बड़ा लग रहा है। अभी क्या बच गया मेरे पास यूनिट प्लेस पे क्या है two, then three six seven minus two का मल्टीप्लाई कर दिया तो फोर, ठीक है। बाकी क्या करना था यूनिट प्लेस का डबल करना था, फोर आ गया, जो बाकी बचा नंबर उसमें माइनस कर दो, देन थ्री सिक्स थ्री, ठीक है। अब देखो अब थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि छोटा है, अब चेक कर लेते हैं सेवन से, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव माइनस वन थ्री, अब ये थर्टीन तो आता नहीं सेवन के टेबल में, तो ये पूरा भी सेवन से डिवाइड नहीं हुआ, चेक कर सकते हो आप आगे, ठीक है। पहला, दूसरा मैं करा देता हूँ आपको ये वाला, ये वाला, ये भी बड़ा सा लग रहा है, ठीक है। बाकी सारे आप चेक कर सकते हो, seven zero seven zero nine one, ठीक है, क्या करेंगे, यूनिट प्लेस का डबल कर दिया, seven zero seven zero nine minus two, unit place का डबल किया तो टू आया, और बाकी बच्चे नंबर में से क्या किया, माइनस कर दिया, seven zero seven zero seven. अब देखो, अब देखो अगर ऐसा नंबर बन रहा है तो सिंपल हम डिसाइड कर सकते हैं ना सेवन से डिवाइड होगा, आगे चेक ही नहीं करना है। देखो ऐसा नंबर बन गया, सिंपल चेक कर लो, सेवन से डिवाइड हो रहा है, साफ साफ दिख रहा है पूरे टाइम क्या है, सेवन ही सेवन है, तो अपने आप डिवाइड हो, कोई दूसरा नंबर ही नहीं है सेवन के अलावा। तो ऐसे में तो सीधा सिंपल नॉलेज लगा सकते हैं अपनी, ठीक है। चलो इसमें सिंपल नॉलेज लगा दी इसलिए ये ईजी हो गया। चलो दूसरा वाला कर लेते हैं, eight six one four, eight six four one five, ठीक है। यूनिट प्लेस का डबल किया टेन, बाकी नंबर क्या बचा मेरे पास, eight six four one, minus कर दो, क्या बचा, इधर लिख रहा हूँ, ठीक है, ये और ऊपर देख लेना, एट सिक्स थ्री वन, ठीक है। अब मेरे को वापस बड़ा लग रहा है, यूनिट प्लेस का डबल करो टू, बाकी नंबर क्या बच गया, eight sixty three, eight sixty one. अभी भी मुझे बड़ा लग रहा है, ये लो कोई दिक्कत नहीं है। एट सिक्सटी यूनिट प्लेस का डबल कर दो टू, बाकी नंबर क्या जाए एटी सिक्स, एटी फोर। अब चेक कर लो यार, ट्वेल्व सेवन जा क्या होता है एटी फोर, ट्वेल्व जा एटी फोर, तो ये भी डिवाइड हो रहा है। देन ये पूरा नंबर भी क्या हुआ, सेवन से डिवाइड हुआ। अब देखो सिंपल डिवाइड हमें करना ही नहीं पड़ा, सिंपल अगर ये प्रोसीजर हम कर रहे हैं तो कितना जल्दी कर सकते हैं, कितनी जल्दी चेक कर सकते हैं कि सेवन से डिविजिबल है, ठीक है। Divisibility rule of eight, eight का मैंने पहले ही बताया था कि हम क्या करते हैं, लास्ट थ्री डिजिट चेक करते हैं। देखो लास्ट थ्री डिजिट चेक करें, फोर थर्टी टू की, four thirty two, eight, eight five जो फोर्टी थ्री टू, एट फोर जो थर्टी टू, ये आ गया, ठीक है। अब देखो थाउजेंड है, लास्ट थ्री डिजिट क्या है, तीनों जीरो है, ये वन टू थ्री। मैंने क्या बताया था, जीरो के ऐसा नंबर जो सबसे डिविजिबल होता है, जीरो जीरो जीरो, तो ये थाउजेंड भी क्या होगा, एट से डिविजिबल। यहाँ देखो टू हंड्रेड है, एट फोर जो, सॉरी एट टू जो सिक्सटीन, फाइव जो फोर्टी, ठीक है। आपको क्या करना है, सिंपल लास्ट थ्री डिजिट चेक करना है, टू फोर्टी एट, ठीक है, वन थर्टी सिक्स। आपको सिंपल क्या करना है, लास्ट थ्री डिजिट चेक करना है। अगर डिवाइड हो रहा है तो पूरा नंबर भी क्या होगा, एट से डिविजिबल होगा। नाइन का भी बहुत सिंपल है, देखिए नाइन टेन का तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। नाइन का क्या है, सेम थ्री का, थ्री के जैसा है, लेकिन यहाँ थोड़ी सी चीज़ चेंज है। क्या यहाँ क्या होना चाहिए, sum of digit, sum of digit किससे डिविजिबल होना चाहिए, नाइन से, क्योंकि हम किसका चेक कर रहे हैं, नाइन का। सम ऑफ डिजिट किससे डिवाइड होना चाहिए, नाइन से। यहाँ सम ऑफ डिजिट कर लो, फोर प्लस सेवन कितना हो गया, eleven, plus three fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus nine twenty seven. Nine के टेबल में ट्वेंटी सेवन आता है, यस आता है थ्री टाइम्स, ठीक है। यहाँ क्या होना चाहिए, नाइन से डिवाइड होने के लिए नाइन के टेबल में ही आना जाना चाहिए, क्योंकि होता क्या है, थ्री के टेबल में जैसे सिक्स आता है, नाइन के टेबल में नहीं आता, थ्री के टेबल में जैसे फिफ्टीन आता है, नाइन के टेबल में नहीं आता, ठीक है। तो ये थ्री से थोड़ा सा डिफरेंट है, बस नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। जैसे चेक करो, fifteen plus three eighteen, yes nine के टेबल में एटीन आता है तो ये भी होगा। अब यहाँ चेक कर लेते हैं, four plus one six, six and twenty one twenty seven, ये भी हो जाएगा डिवाइड, ठीक है, नाइन से। चेक करते हैं, three plus two five, thirteen, nineteen, nineteen and two twenty one and six twenty seven, ये भी डिवाइड हो जाएगा नाइन, नाइन से। तो कितना ईजी है, मैंने डिवाइड किया ही नहीं, किया ही नहीं और पहले ही पता चल गया मुझे कौन कौन से नाइन से डिविजिबल होते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, सिंपल सम ऑफ डिजिट्स करना है। अगर सम ऑफ डिजिट क्या हो, नाइन से डिविजिबल हो, अगर सम ऑफ डिजिट क्या है, नाइन से डिविजिबल है, तो नंबर भी क्या होगा, नाइन से डिविजिबल होगा। अब टेन का तो देखो सबसे ईजी है, टेन के जैसा तो कोई मैंने देखा नहीं। टेन, टेन का देखो क्या है, टेन के अगर टेबल पढ़ते हैं, टेन ट्वेंटी थर्टी, सेम फाइव के जैसा ही है, फोर्टी फिफ्टी, ठीक है। यहीं तक क्या नोटिस कर रहे हैं, यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है, जीरो। जब भी किसी के यूनिट प्लेस पे जीरो है तो ऑब्वियसली वो किससे डिवाइड होगा, टेन से डिवाइड होगा। यूनिट प्लेस पे जीरो है, यस होगा, जीरो है होगा, ये भी होगा, और ये भी होगा, ये भी देखो सबके यूनिट प्लेस पे क्या है, जीरो। टेन के खुद के यूनिट प्लेस पे क्या है, जीरो, ठीक है। जिसके भी यूनिट प्लेस पे क्या होगा, जीरो, तो नंबर क्या होगा, टेन से डिविजिबल होगा। ओके, इलेवन का देखते हैं। इलेवन की थोड़ी सी एक थोड़ा सा आपको लगेगा कि सर ने क्या बता दिया, लेकिन बस आप ये याद रखना, मैं ऑड नंबर्स की बात नहीं कर रहा, मैं ऑड प्लेस की बात कर रहा हूँ। समझ, समझाता हूँ वापिस। देखो प्लेस को नाम दे रहा हूँ वन टू थ्री, आप खुद ऐसे कर सकते हो फोर। मैं पहले बता रहा हूँ ऑड नंबर की बात नहीं कर रहा, मैं ऑड प्लेस की बात कर रहा हूँ। मैंने पहले ये चीज़ डाउट क्लियर करी आपको। होगा क्या, देखो अभी क्या इवन प्लेस वाले कौन से, देखो टू एंड फोर, तो इन दोनों का सम क्या हो गया सिक्स। ऑड प्लेस वाले कौन से, सिक्स। अगर मैं इवन प्लेस का सम, इवन प्लेस वाले नंबर का सम करता हूँ माइनस ऑड प्लेस वाले नंबर का सम करता हूँ, अगर वो या तो जीरो आ जाए या इलेवन का मल्टीपल आ जाए, इलेवन ट्वेंटी टू थर्टी थ्री और कुछ भी इलेवन का मल्टीपल आ जाए, अगर ऐसा आता है तो वो नंबर क्या होगा, इलेवन से डिविजिबल होगा। देखो एक और चीज बताता हूँ, जीरो भी क्या इलेवन का मल्टीपल है। आप सब, आप ऐसे बोलोगे ये कैसे हुआ, इलेवन इंटू जीरो क्या होता है, जीरो तो होता है, ठीक है, सिंपल सी चीज। तो मैं अगर ऑड नंबर वाले प्लेसेस को माइनस करता हूँ किससे, इवन नंबर वाले प्लेसेस को, या वाइस वर्सा, या इवन नंबर पे प्लेस पे जो नंबर्स है उनका सम करता हूँ और फिर माइनस कर देता हूँ ऑड नंबर वाले नंबर्स का, अगर जीरो आ जाए या फिर इलेवन का मल्टीपल आ जाए तो क्या होगा, इलेवन से डिविजिबल, ठीक है। ये हमने चेक कर लिया, ठीक। अब इनकी इधर चेक कर लेते, देखो इसका नाम हो गया one two three four five, और प्लेस पे कौन सा, फाइव प्लस फाइव कितना हो गया, फाइव प्लस फाइव कितना हो गया, सॉरी फोर प्लस फाइव कितना हो गया, nine, nine plus one ten. Okay, odd place पे कितने हो, टेन। इवन प्लेस पे कितने, seven plus three, seven plus three हो गया टेन, टेन माइनस टेन कितना हो गया, जीरो, ठीक है। देन ये क्या होगा, इलेवन से डिविजिबल होगा। बस आपको क्या याद रखना है, मैं यहाँ पे किसकी बात कर रहा हूँ, ऑड प्लेस, प्लेस की बात कर रहा हूँ, ना कि ऑड नंबर्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे देखो अब यहाँ बोलोगे आप सर आपने तो इसको ऑड नंबर दे, ऑड प्लेस दे दिया, लेकिन है तो इवन, मैं प्लेस की बात कर रहा हूँ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। प्लेस क्या लगानी, यहाँ से लगानी स्टार्ट करो, one two three four five six and seven. अब ऑड प्लेस कौन से हैं, Four plus one five, five plus six eleven, eleven plus one twelve, ठीक है। इवन प्लेस पे कौन से, थ्री प्लस जीरो थ्री एंड ये नाइन। देखो थ्री प्लस जीरो क्या हो गया, three, three plus nine twelve, twelve minus twelve करता हूँ जीरो आएगा, यहाँ पे भी जीरो आ गया तो ये भी इलेवन से डिविजिबल, ठीक है। अब ऑड प्लेस वाले देखो, ऑड प्लेस वाले मैं यहाँ ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है, एक छोड़ के एक तो ऑड ही होगा। Eight plus one nine, nine plus four thirteen, thirteen plus nine twenty two. अब इवन प्लेस वाले, एक मिनट, इवन प्लेस वाले ऊपर से ऐसे वन, ठीक है। आप नंबर आगे पीछे से भी कर सकते हो, मैंने काउंटिंग मैंने आगे से वन से स्टार्ट करी, यहाँ से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ से वाइस वर्सा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Four plus one five, five plus six eleven, twenty two minus eleven करता हूँ तो क्या पे आया इलेवन। देखो मैंने क्या बताया था, अगर हम इवन प्लेस वाले नंबर का सम करते हैं किससे, ऑड प्लेस वाले नंबर का, या डिफरेंस करते हैं ऑड प्लेस वाले नंबर से का इवन प्लेस वाले नंबर से, ठीक है, तो अगर आंसर जीरो आ जाए या फिर इलेवन का मल्टीपल आ जाए तो क्या होगा, वो नंबर इलेवन से डिविजिबल होगा। यहाँ पे क्या आ गया, इलेवन आ गया, ठीक है, तो क्या होगा, इलेवन से डिविजिबल होगा। चलो अब हम क्वेश्चंस पे आते हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में कैसे क्वेश्चंस आएंगे। Okay, if the if a number zero one eight one zero eight A nine four is divisible divisible by three, what will be the value of A. देखो यहाँ ऑलरेडी इसने क्या बता दी कि ये क्या है, थ्री से डिविजिबल है, पूरा नंबर क्या है, थ्री से डिविजिबल है। चलो अब हम करते हैं सॉल्व, आएगा कैसे question exam point of view से, ठीक है। पहले सम करते हैं, eight plus zero sorry one plus zero one and फिर eight nine, nine plus nine कितना हो गया eighteen, eighteen plus four twenty two, twenty two और ए की वैल्यू मुझे पता नहीं है, ठीक है। अब देखो मैं एक ही प्लेस पे क्या रखूंगी थ्री से डिविजिबल हो जाए यहाँ पे। अब देखो अगर मैं एक ही प्लेस पे वन रखता हूँ ट्वेंटी थ्री बना, थ्री से डिविजिबल है नो, जीरो रखता हूँ ट्वेंटी टू बना, ये भी नहीं होगा। यहाँ एक ही प्लेस पे टू रखा ट्वेंटी फोर, यस डिविजिबल, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, सिंपल, ठीक है। लेकिन अब तो एक और चीज़ बताता हूँ, अब होगा क्या, होगा क्या, एक और चीज़ बताता हूँ। देखो यहाँ पे तो पहली बात हम पता कौन क्या लिख रख सकते हैं, जीरो से लेकर नाइन के बीच में कुछ रख सकते हैं, क्योंकि टू डिजिट नहीं रख सकते हैं, क्योंकि एक ही प्लेस में क्या होगा, ओनली वन डिजिट का कोई भी नंबर आएगा। पहली चीज तो क्लियर कर देता हूँ। सेकंड चीज पता क्या होती है, देखो मैंने अगर कर लिया ट्वेंटी टू प्लस ए बन गया, ठीक है, तो इसकी जस्ट पास वाला तो ट्वेंटी फोर है, ठीक है, और इसके पास वाले कौन कौन से हो सकते हैं, ट्वेंटी सेवन, और कौन कौन से होते हैं थर्टी, ठीक है, और कौन कौन से होते हैं थर्टी थ्री। लेकिन आप एक चीज़ सोचना, एक बार मैं माइनस करता हूँ, देखो थर्टी थ्री में से अगर मैं ट्वेंटी टू माइनस करूँ तो मेरे पास आंसर आया इलेवन, ए की वैल्यू कभी इलेवन हो सकती है, नहीं हो सकती है, ठीक है। अब एक बार इलेवन तो नहीं हो सकती, थर्टी थ्री तो हो ही नहीं सकता, कभी भी ऐसे पॉइंट सोचना, ठीक है। अब क्या है, और क्या, और क्या हो सकता है, देखो ट्वेंटी फोर तो हमने फाइंड कर लिया, टू हो सकती है, अगर ट्वेंटी सेवन होता तो क्या हो सकती थी, ट्वेंटी सेवन से मैं माइनस करता हूँ ट्वेंटी टू, तो ए की वैल्यू क्या होती, फाइव, फाइव भी हो सकती थी, टू हो गई, फाइव हो गई। और अगर मैं थर्टी से माइनस करता थर्टी माइनस ट्वेंटी टू कितना है, एट। तो तीनों वैल्यू हो सकती है, टू फाइव और एट, ठीक है। आपको तीनों लगा के तीनों हो सकती है। तो इसका अगर आंसर और भी होता, मान लो टू नहीं होता तो आप फाइव से आगे वाले नंबर पे चेक करते हैं, ट्वेंटी सेवन पे चेक करते हैं या फिर थर्टी पे चेक करते हैं, क्योंकि होता क्या आप जीरो से लेकर नाइन तक कोई भी डिजिट ला सकते हो। और थ्री का क्या होता है, थ्री का कोई भी अगर हम टेबल लिखते हैं तो आफ्टर एवरी थ्री डिजिट क्या होता है, रिपीट होता है, ठीक है। चलो, if a number four seven six two five P is divisible by three, what will be the value of P? पहले सम कर लो, ऑलरेडी बोला कि थ्री से डिवाइडेड है, मतलब अगर इतना सम करूंगा तो क्या होगा, थ्री से डिवाइडेड, इलेवन सेवनटीन नाइनटीन कितना, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर ऑलरेडी हो गया। सोच के देखो सर, ट्वेंटी फोर ऑलरेडी हो गया, मतलब थ्री से डिवाइडेड ऑलरेडी है, प्लस पी, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो एक मिनट वापस मैं सम कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे दो आंसर दिख रहे हैं, इलेवन सेवनटीन नाइनटीन ट्वेंटी फोर। हाँ यहाँ दो आंसर होंगे, बताता हूँ। देखो पहली बात देखो ट्वेंटी फोर ऑलरेडी पी के उसमें थ्री के टेबल में आता है, तो पी की वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो भी हो सकती है। देखो और एक और चीज़, अगर मैं पी की वैल्यू थ्री रखूँ तो ट्वेंटी फोर प्लस थ्री कितना हो गया, देखो ट्वेंटी फोर प्लस थ्री कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन भी हो सकता है, थ्री के टेबल में होता है। Then zero and three both are the correct answer, ठीक है। ये पेपर नहीं है, ये एक प्रैक्टिस मतलब पीडीएफ है, तो इसमें कुछ गलत हो सकती है। Okay, if a number twenty seven two seven four H five H one is divisible divisible by three, then what will be the value of H? No problem. देखो इसका सम क्या होगा, इसका सम क्या होगा, थ्री से डिविजिबल, सम करता हूँ, two plus four, two plus seven nine, nine plus four thirteen, thirteen plus five, thirteen plus five eighteen, eighteen plus one nineteen, plus two H है, ठीक है, प्लस क्या है, टू एच है, तो एच की वैल्यू पहली बात तो क्या रहेगी, सेम रहेगी, प्लस टू एच है तो कि, किससे डिविजिबल है, थ्री से डिविजिबल है। पहली बात हमारे क्लियर हुई। अब देखो नाइनटीन के बाद में कौन सा आता है थ्री के टेबल में, नाइनटीन के बाद में आता है ट्वेंटी वन, नाइनटीन नहीं आता, लेकिन नाइनटीन के जस्ट बाद, मतलब बाद में कौन सा नंबर आएगा जो थ्री के टेबल में आ सकता है, ट्वेंटी वन आ सकता है, ठीक है। अगर मैं ट्वेंटी इनका सम इक्वल कर देता हूँ नाइनटीन प्लस टू एच, अगर थ्री एस थ्री से डिवाइड डिवाइड होना है तो उसको ट्वेंटी वन बनना पड़ेगा, ठीक है। तो नाइनटीन तो ऑलरेडी इसके पास में, तो इसको इधर ले आओ, साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ क्या है प्लस का, एंड टू एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू, टू एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू, देन एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। अब ऑप्शन में देखो वन है क्या, यस वन है। और क्या क्या हो सकती थी एच की वैल्यू, वन, देखिए यहाँ पे वन की वैल्यू थ्री भी हो सकती, फोर भी हो सकती थी और सेवन भी हो सकती थी। रीजन सिंपल है, देखो आप करके देख सकते हो। हाँ, अगर सम मान लो ट्वेंटी फोर, एक और चीज़ बताता हूँ तुम्हें, यहाँ पे सम पता है क्या हो सकता था, सम कभी भी इवन नहीं हो सकता था। रीजन पता है क्या इसका, यहाँ पे सम, सम आपका इवन नहीं हो सकता। रीज़न क्या है, आपका ये नंबर तो ऑड है, ठीक है। अगर सम मान लो 24 कर देता मैं, मान लो 24 कर देता, सम मैं 24 मान लेता, नाइनटीन प्लस टू एच, ठीक है। इधर देखना, अगर मैं माइनस करूँगा 19 में से, 24 minus nineteen is equal to two H. अब देखो टू एच की वैल्यू क्या आ गई, 5। अब आप खुद सोच के देखो यार, एज अ डिजिट लिख सकते हो क्या वन पॉइंट टू पॉइंट फाइव? हाँ, डिजिट तो हम लिख ही नहीं पाएंगे 2.5, दोनों को 2.5। इसलिए अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो क्या है सम, और 19 यहाँ पे दे रखा है, अगर यहाँ पे अगर ऑड है तो हमारा सम भी क्या होगा, ऑड होगा। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Which of the following option is divisible by 3? Sum of digit कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं हमें तो करने में। Six plus three nine, nine plus five fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus three twenty one, twenty one plus two twenty three, twenty three plus four twenty seven, ये ट्वेंटी एट ये तो नहीं है। Eleven twelve seventeen twenty one twenty seven thirty thirty eight ये भी नहीं है। Ten sixteen eighteen twenty two twenty five and nine thirty four ये भी नहीं है। अगर ये सब नहीं है तो यही होगा पक्का, लेकिन चेक भी करना जरूरी है। Six five eleven fifteen twenty four, यहाँ से हम क्या है 24, तो 24 क्या होता है 3 के टेबल में आता है, तो हमने डिसाइड कर लिया। Option D will be the correct answer. Option D क्या होगा हमारा correct answer. So students, that's all for today. We will meet you in another class with, uh, there are some PDF that are left, so we'll meet you in another class and we will solve that. Thank you.
Sainik School and Military Schools offline and online courses are available at minimal cost. Jai Hind.